नमस्कार, SPN9news देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मानसी जायसवाल। महाराष्ट्र की सियासत हर दिन एक नया मोड़ लेती हुई नजर आ रही है। eknath shinde की सरकार कहा जा रहा है कि किसी भी समय गिर सकती है। भारतीय जनता पार्टी eknath shinde को मुख्यमंत्री पद से उनको हटा सकती है और DevendraFadnavis को मुख्यमंत्री बना सकती है। इसके अलावा एक और जो खतरा मंडराता हुआ नजर आ रहा है eknath shinde के लिए वो ये है कि उन्हीं के 40 विधायक uddhav thackeray के संपर्क में चल रहे हैं। दरअसल ये वही 40 विधायक हैं जो uddhav thackeray के संपर्क में पहले थे, uddhav thackeray गुट के साथ थे, लेकिन बगावती सुर अपना करके वो eknath shinde के साथ आ गए। लेकिन अब कहीं ना कहीं उनको ये एहसास होता हुआ नजर आ रहा है कि eknath shinde की मुख्यमंत्री रहते हुए उनको ना ही मंत्रिमंडल में जगह मिल सकती है और ना ही उनका कोई फायदा होता हुआ नजर आएगा। यही वजह है कि अब uddhav thackeray के पास दोबारा से जाने की फिराक में ये 40 विधायक हैं और eknath shinde की यहाँ पर मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। एक तरफ उनकी सरकार भारतीय जनता पार्टी की वजह से गिरती हुई नजर आएगी, वहीं दूसरी तरफ विधायक भी लगातार कहीं ना कहीं uddhav thackeray के संपर्क में चल रहे हैं। यही वजह है कि मुश्किलों में इस वक्त eknath shinde घिरते हुए नजर आ रहे हैं। तीसरा सबसे बड़ा कारण है सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट का फैसला किसी भी समय आ सकता है 16 विधायकों की वैधता को लेकर, यानी कि अयोग्यता की बात लगातार कही जा रही है कि 16 विधायक अगर अयोग्य घोषित हो जाते हैं तो साफ तौर पर एक और मुश्किल यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आएगी eknath shinde के लिए। तो तमाम यहाँ पर महाराष्ट्र में सियासी उठापटक देखने को मिल रही है। अब क्या eknath shinde की सरकार वाकई गिर जाएगी, क्योंकि विधायक लगातार uddhav thackeray के संपर्क में चल रहे हैं? आप इस पूरे मामले पर क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news।